Hi guys, welcome to our channel RavdeepSaxena Vlogs. आज हम जा रहे हैं phoenix mall of the millennium, जो कि Pune के Wakad एरिया में स्थित है। तो अभी हम आ चुके हैं mall of the millennium. ये आप सामने से देख रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है। ये मिलेनियम फेस्टिव ईडीटी लिखा हुआ है, क्योंकि अभी Christmas आ रहा है तो फिर काफ़ी अंदर डेकोरेशन है Christmas के रिलेटेड। आइए अब हम चलते हैं अंदर। ये सामने जो है वो एंट्री गेट है पैदल जाने वालों के लिए। ये साइड में पेड़ों पर झालर डाल रखी है, काफ़ी अच्छी लग रही है। शाम के समय यहाँ काफ़ी भीड़ रहती है, आसपास के लोग काफ़ी विजिट करने आते हैं। ये पेडेस्ट्रियन लेन पूरा जहाँ पैदल लोग जाते हैं जहाँ से। इस साइड में सिटिंग एरिया देखिए, ये लीव्स का पत्तियों का डिज़ाइन बना रखा है जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। देखिए इधर लोग आकर अपना थोड़ा सा बैठते हैं। ये अब हम चलते हैं अंदर। ये देखिए अभी Christmas के मौके पर Christmas tree बना रखा है, काफ़ी ऊंचा और बड़ा है ये Christmas tree. और ये बताया गया है कि ये Pune का सबसे बड़ा Christmas tree है इस साल। काफ़ी अच्छी लाइटनिंग और डिज़ाइनिंग की गई है इस पर। ये अभी लोगों के लिए अट्रैक्शन पॉइंट है जहाँ काफ़ी लोग अपनी फ़ोटोज़ खिंचाते हैं। और ये सामने ही म्यूज़िक, बाहरी म्यूज़िकल फाउंटेन शो है। देखिए अभी शाम में चलने लगा है तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये काफ़ी सिंक्रोनाइज रहता है, म्यूज़िक बजता रहता है। अभी हमने म्यूज़िक की साउंड को ऑफ कर दिया है कॉपीराइट की वजह से। और इसी के सामने ये स्टेयर्स हैं जहां लोग बैठकर म्यूज़िकल फाउंटेन शो देखते रहते हैं। शाम में ये काफ़ी और अच्छा लगता है क्योंकि अंधेरा हो जाता है और लाइटनिंग रहती है। आइए अब हम चलते हैं अंदर मॉल के। ये स्टार्टिंग में ही मार्क्स एंड स्पेंसर का शोरूम है। ये जो गेट है वो गाड़ी वालों के लिए है, फोर व्हीलर। ये बाहर देखिए काफ़ी अच्छी डिज़ाइनिंग की रखी है, लाइट स्पाइरल लाइट्स लगा रखी हैं जो घूम रही हैं। काफ़ी आकर्षण लगता है इधर। ये साइड में बॉल पर काफ़ी यूनिक डिज़ाइन है।
हम आ चुके हैं एंट्री गेट पर। ये एंट्री गेट पर ही सेंटा बना रखे हैं ट्री के साथ, जहाँ लोग, काफ़ी लोग फ़ोटो खिंचा रहे हैं। और ये गेट के दूसरी तरफ भी, तो दोनों ही तरफ ये सेंटा है बना रखे हैं इधर। आइए अब हम चलते हैं अंदर। ये स्टार्टिंग में ही मार्क्स एंड स्पेंसर जो कि क्लॉथ्स के लिए है। ये ऊपर काफ़ी यूनिक डिज़ाइन का झूमर। अभी Christmas का टाइम है तो काफ़ी लोग यहाँ विज़िट करने आ रहे हैं। देखिए ये चार्ट बना रखा है पूरा, हर कैटेगरी में कौन-कौन से शोरूम्स हैं इस मॉल में। फुटवेयर के लिए, मेंस फैशन के लिए, ऑप्टिकल्स के लिए और फूडिंग के लिए, ज्वेलरी के लिए। ये नीचे थर्ड वेव, वेव कॉफ़ी, काफ़ी अच्छा सा उन्होंने सिटिंग एरिया बना रख, बनाया है नीचे। ये एच एंड एम का शोरूम जहाँ वुमेन्स, मैन, बेबी, किड्स के लिए काफ़ी अच्छा कपड़ों का सेक्शन है। ये सामने देखिए वॉल पर, दीवार पर काफ़ी अच्छी डिज़ाइन है जहाँ ये Christmas tree फॉर्मेशन हो रहा है देखिए लाइटनिंग में, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है इधर। ये देखिए सामने काफ़ी अच्छा यूनिक डिज़ाइन से ये बनाए हैं। ऊपर भी ये काफ़ी अच्छा लगता है और ये बीच में लोग जाकर फ़ोटो खिंचा सकते हैं इधर। ये लाइफ स्टाइल का शोरूम जो कि आपको एक और ऑप्शन देता है क्लॉथिंग में। बाथ एंड बॉडी वर्क्स, जहां आपको बॉडी के लिए काफ़ी प्रोडक्ट्स मिल जाते हैं। ये देखिए सामने पियानो पर म्यूज़िक प्ले करते हुए, जो कि काफ़ी अच्छा ट्यून है, काफ़ी अच्छा प्ले कर रहे हैं। ये चलते हैं आगे। ये देखिए काफ़ी यूनिक डिज़ाइन का ये भी हैंगिंग है, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो इधर काफ़ी यूनिक डिज़ाइन के हैंगिंग्स और बनाए गए हैं और चीज़ें भी। ये बीच में डांसिंग गर्ल्स की स्टैच्यूज बना रखी हैं। यहाँ कामा आयुर्वेद एक और शोरूम जहाँ आपको आयुर्वेदिक के लिए ऑप्शंस मिल जाते हैं। आइए चलते हैं आगे। ये देखिए एक काफ़ी यूनिक डिज़ाइन में ये भी एक बनाया गया है स्ट्रक्चर, जहाँ काफ़ी लोग फ़ोटो खिंचाते हैं। काफ़ी अच्छा लगता है। और ये देखिए सामने झूमर जो कि काफ़ी अलग डिज़ाइन का है, जो कि ईज़िली ज़्यादा जगह देखने को नहीं मिलता है। ये नायका जो कि ब्यूटी प्रोडक्ट्स यहाँ एक और ऑप्शन मिल जाता है नायका में। काफ़ी सारे ऑप्शंस इनके पास भी। शॉपर्स स्टॉप और वेस्ट साइड जो कि आपको क्लॉथिंग के लिए और ऑप्शंस दे देता है। ये चलते हैं आगे। ये देखिए टेबल पर ये Christmas का डेकोरेशन किया गया है, फ्लावर्स लगाए गए हुए हैं, ये बॉल हैंगिंग है। काफ़ी अच्छा लग रहा है, ये Christmas के लिए ही किया गया है स्पेशली। <clears throat> ये बुगाटी का शो शोरूम जो कि मॉल्स में ईज़िली नहीं मिलता जल्दी, जहां आपको फुटवेयर और leather purses, lady purses, ladies जो कि आप इधर ऑप्शंस मिल जाते हैं। ये एक और काफ़ी यूनिक डिज़ाइन, काफ़ी अच्छा लग रहा है, लाइटनिंग है इसके अंदर। ये देखिए कुछ अलग सा झूमर, काफ़ी लंबा ये झूमर बना हुआ है और काफ़ी यूनिक डिज़ाइन है। ये नीचे भी देखिए फ्लोर पे दिख रहा है अच्छा। आइए अब हम चलते हैं नीचे अंडरग्राउंड फ्लोर पर। इधर आपको ब्लैकबेरी एक और क्लॉथिंग सेक्शन मिल जाता है। रिबॉक जो कि काफ़ी पॉपुलर ब्रांड है, इसका भी यहाँ शोरूम है और इस पर फोर्टी परसेंट की सेल चल रही है। ये देखिए कितना अच्छा डेकोरेशन लग रहा है इधर। ये बोट टाइप में फ्लावर्स लगे हुए हैं, काफ़ी अच्छा लग रहा है ये भी। peterengland जिस पर बाई टू गेट वन की सेल चल रही थी। तो अभी यहाँ काफ़ी ब्रांड्स पर सेल देखने को मिली। कोलंबिया भी एक मेन सेक्शंस के लिए, मेंस के लिए क्लॉथिंग का एक ऑप्शन। फ्लाइंग मशीन, इस पर काफ़ी अच्छी सेल चल रही थी यहाँ, buy two get two free. उसी के बगल में एक हस पपीज़ जो कि फुटवेयर और लेडीज़ पर्सेस के लिए एक और ऑप्शन देता है यहाँ शॉपिंग करने के लिए। आगे चलते हैं हम। ये स्टारबक्स का बीच में देखिए सिटिंग एरिया बना रखा है, काफ़ी अच्छा सिटिंग एरिया और बड़े एरिया में बना रखा है। प्लांट्स ग्रीनरी काफ़ी अच्छी की गई है और सामने ही ये स्टारबक्स का है काउंटर जो कि टाटा प्रोडक्ट है।
ये देखिए काफ़ी अलग डिज़ाइन कुछ बना रखा है इधर, काफ़ी अच्छा लग रहा है ये भी। तो ऐसे काफ़ी इधर आर्टिकल बहुत सी चीज़ें बनाई गई हुई हैं। ऊपर देखिए झूमर कितना अच्छा लग रहा है ये भी। तो ऐसा हैंगिंग्स और ये सब बहुत चीज़ें अलग-अलग लगा रखी हैं। ये एक बैठे हुए हाथी का स्टैच्यू है जो कि काफ़ी बड़े आकार में है, काफ़ी अच्छा लग रहा है ये भी। ये देखिए ऊपर का दिखा रहे हैं हम रूफ तो कितना अच्छा लग रहा है ऊपर भी डिज़ाइनिंग। बाटा का शोरूम इसी के बगल में जिस पे फिफ्टी परसेंट की सेल चल रही है। ये हम देख रहे हैं बोर्ड जहाँ on this floor, first floor कौन कौन से ब्रांड्स है, सेकंड फ्लोर पे ट्रेंड्स मिल जाता है, थर्ड फ्लोर पे INOX, time zone, fun city, इस वाले फ्लोर पे हमें पार्क एवेन्यू मिल जाते हैं। ये एक और हैंगिंग। आइए चलते हैं अब हम आगे। ये देखिए स्टैच्यू जिस पे एक ब्रेन हेड के ऊपर ये इतने काफ़ी सारी लाइट्स स्ट्रक्चर लगा रखा है, लाइटनिंग स्ट्रक्चर, जो कि काफ़ी प्यारा लग रहा है। काफ़ी बच्चे यहाँ आकर काफ़ी इंजॉय करते हैं। ये देखिए हेड बना रखे हैं कितने सारे, जो कि काफ़ी अलग कुछ है इधर देखने में, अच्छा डिज़ाइन है। ये देखिए रूफ पर कितना अलग डिज़ाइन कर रखा है, डिज़ाइनिंग बहुत ही प्यारा लग रहा है ये भी। ये चायोस का सिटिंग एरिया ये हम दिखा रहे हैं आपको रूफ पर कितना अच्छा ये बना रखा है। बीच में जो हैंगिंग्स हो रही हैं लीव्स के स्ट्रक्चर में है। ये शुगर का शोरूम जो कि एक और ब्यूटी प्रोडक्ट से आपको ऑप्शंस देता है इधर। ये आगे देखते हैं। ये देखिए, देख रहे हैं हम कितना बड़ा ये वाइट कलर में ये पेड़ बना रखा है और नीचे ये फूल जिसमें से ये लाल कलर की पेटल निकल रही है। ये जो हमने झूमा एंट्री गेट पर देखा था उसे हम बिल्कुल पास से देखते हुए, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। देखिए कितना घना बना है ये पूरा झूमर।
ये देखा है, देखिए अंडरग्राउंड फ्लोर, ग्राउंड फ्लोर पे, सेकंड थर्ड फ्लोर पे कौन कौन सी चीज़ शोरूम्स हैं। आइए अब हम चलते हैं ऊपर। ये Christmas का स्पेशल ये काउंटर बना रखा था Fun city में, जहाँ एक सेंटर है, ये पूरा उनका आउटलेट बना रखा है मैरी Christmas. और ये लकी स्पिन भी है Fun city के लिए, जिसमें आपको जो स्पिन होके आएगा वो ऑफ़र आपको मिलेगा। ये उसी के सामने देखिए स्टेज शो चल रहा है जोकर्स यानी क्लाउन्स का। ये अलग-अलग एक्टिविटी कर रहे हैं, काफ़ी भीड़ थी। देखिए एक बॉल उछल रहा है, दो लोग अपना ये एक दूसरे को पास कर रहे हैं बैटन। काफ़ी अच्छा लग रहा है इधर। देखिए काफ़ी लोग यहाँ, ये आकर्षण का केंद्र था, तो इसमें हमें भी काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि ये ओपन स्टेज में है और ये Christmas की वजह से ये स्टेज शो किया गया है इनके द्वारा। हम लोगों ने भी ये काफ़ी इंजॉय किया है ये शो इनका। देखिए लोग अलग-अलग एक्टिविटी करते हुए। ये अब हम आ गए हैं एक और फ्लोर ऊपर। देखिए बॉल अच्छा रूफ पर और ये पिलर्स पर काफ़ी यूनिक डिज़ाइन की गई थी। यहाँ ट्रेडिशनल क्लॉथ्स के लिए काफ़ी ऑप्शंस मिल जाते हैं। देखिए मोहनलाल सन्स, ये ट्रेडिशनल लाइक कोई भी इवेंट हो, वेडिंग्स हो, उसके लिए आपको यहाँ काफ़ी ऑप्शंस मिल जाते हैं। अलग-अलग शोरूम्स हैं ट्रेडिशनल क्लॉथ्स के लिए। ये तस्व जो कि आदित्य बिरला का प्रोडक्ट है, इधर यह भी एक ट्रेडिशनल क्लॉथिंग के लिए शोरूम है। आइए हम चलते हैं आगे। ये मार्केट 99 जहाँ आपको घर के लिए काफ़ी प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे काफ़ी सस्ते रेट पे। आइए हम चलते हैं, देखते हैं क्या-क्या है। ये पूरा टॉयज़ सेक्शन है, छोटे बच्चों के लिए काफ़ी टॉयज़ के ऑप्शंस मिल जाते हैं इधर। देखिए और क्या-क्या मिलता है इधर। ये बैग्स हैं, कैरी बैग्स, छोटे-छोटे कंटेनर्स जिस पे पपीज़ बने हुए हैं। यूनिक डिज़ाइन की कुछ बास्केट्स, देखिए अलग-अलग डिज़ाइन की बास्केट्स रखी हुई हैं। इनका हम अगर प्राइस देखेंगे तो ओनली टू नाइन्टी नाइन है, फोर सिक्सटी नाइन, तो अफोर्डेबल रेट्स में यहाँ मिल जाती हैं ये सब चीज़ें। ये टिश्यू बॉक्स जो कि काफ़ी यूनिक डिज़ाइन के हैं, देखिए कितने सारी अलग-अलग डिज़ाइंस के हैं ये। आइए अब हम चलते हैं आगे।
ये बॉल पर साइड में काफ़ी अच्छी डिज़ाइन बना रखी है, डिस्प्लेज लगा रखी हैं जिसमें जो चलती रहती हैं डिज़ाइनिंग में। ये हम दिखा रहे हैं, देखिए नीचे से काफ़ी अच्छा लग रहा है जो स्ट्रक्चर बना रखा है ये। <clears throat> ऊपर से भी ये काफ़ी हैंगिंग्स हैं तो काफ़ी अच्छा लगता है ये। आइए हम चलते हैं आगे। ये वॉल पर कुछ फिर से ये देखने को मिल रहा है यूनिक डिज़ाइन। ये जो हम देख रहे थे अभी वॉल जिस पर काफ़ी डिस्प्लेज लगी हुई हैं, जो कि डिज़ाइन काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है ये। अब हमें एक और फ्लोर ऊपर जाते हुए थर्ड थर्ड फ्लोर पर आ चुके हैं। यह ओएसिस फूड कोर्ट है, जहां आपको सीटिंग एरिया दिया गया है पूरे फूड काउंटर्स के लिए। काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं यहाँ भी फूडिंग के लिए, हर एक ब्रांड है फूडिंग के लिए। तो यहाँ काफ़ी बड़े एरिया में बना रखा है ये देखिए, वाव चाइना, साडोसा, <clears throat> बॉक्स एट और भी काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। ये Fun city, जहाँ गेमिंग, ये गेमिंग जोन है, जहाँ भी काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। देखिए बच्चों के लिए बाइक राइड, <clears throat> ये जो झूला है पूरा, इस पर बच्चे बैठते हैं और ये घूमता है राउंड राउंड। <clears throat> ये बच्चों के लिए क्लाइंबिंग के लिए बच्चे ट्राई कर रहे हैं। देखिए ये काफ़ी अच्छा लगता है बच्चों को ये ट्राई करना। ये देखिए डायनासोर एरा को ये गेम, जहाँ ये बच्ची डायनासोर्स को आते हुए, तो यहाँ बच्चे काफ़ी एंजॉय करते हैं, काफ़ी ऑप्शंस मिल जाते हैं गेमिंग के लिए। ये देखिए हम ऊपर से दिखा रहे हैं, काफ़ी अच्छा लग रहा है ये यूनिक डिज़ाइन का एक और झूमर। तो हम नीचे जाते हुए, तो अभी हम ये नीचे वाले फ्लोर पे, ये INOX, मेगा मेगाप्लेक्स, IMAX, इंसिग्निया, ये अभी ओपन होने को है, जल्दी ये IMAX और ये सब ओपन हो जाएगा। ये मैक्स का शोरूम, जहां आपको क्लॉथिंग का एक और ऑप्शन मिल जाता है, इस पर भी सेल चल रही थी। ये अब हम नीचे आ चुके हैं, तो अभी हम ये एग्ज़िट करते हुए गेट से, तो काफ़ी अच्छा लगा हमें यहाँ। अब हम बाहर आ चुके हैं, अंधेरा हो चुका है। देखिए का, लोगों की भीड़ आने लगी है अभी काफ़ी। ये रात के समय देखिए कितनी लाइटनिंग हो चुकी है Christmas tree पर।
लोग भी काफ़ी हो चुके हैं, देखिए कितनी सारी काफ़ी भीड़ है इधर। और ये जोकर्स का अभी भी शो चलता हुआ ओपन एरिया में। हम काफ़ी लोग यहाँ सेल्फी फ़ोटोज़ खिंचाए। ये नाइट के समय फाउंटेन शो चलता हुआ, तो काफ़ी अच्छा लगा हमें। इधर Christmas के लिए काफ़ी अच्छा डेकोरेशन कर रखा था, तो Christmas के मौके पर आप भी यहाँ विज़िट करें, काफ़ी यूनिक है। Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, share and comment for this video. Thank you.